Hello guys, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ aloo paneer ki sabji. फ्रेंड्स, ये बहुत ही इजी रेसिपी है और बस 5 ही मिनट में बन जाएंगे, क्योंकि मैं इसे कुकर में बनाने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सबसे पहले 1 चम्मच तेल डालेंगे। मैं यहाँ पर कम तेल यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। आधा चम्मच जीरा डालेंगे। 15 से 20 सेकंड चटकने के बाद प्याज का पेस्ट डालना है। यहाँ पर मैंने 2 बड़े प्याज का यूज़ किए हैं। प्याज को पेस्ट को 1 से 2 मिनट फ्राई करेंगे। अब मैं इसमें डालूंगी 1 चम्मच अदरक का पेस्ट। मसाले को 1 से 2 मिनट फ्राई करने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी 2 बड़े टमाटर चॉप्ड किया हुआ। टमाटर को मसाले के साथ अच्छे से फ्राई कर लेना है। मैं डालूंगी आधा चम्मच हल्दी, 1 चम्मच जीरा पाउडर, 2 चम्मच धनिया पाउडर, 2 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। थोड़ा सा पानी डालूंगी ताकि मसाला जल ना जाए। पानी डालकर मसाले को बहुत अच्छे से फ्राई करना है। टमाटर जब सॉफ्ट हो जाए तब हमें यहाँ पर 2 क्यूब में कटे हुए आलू को डालना है। इसमें मसाले में आलू को बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है। तेल और मसाला जब अलग होने लगे तब इसमें डालना है 1 बड़े चम्मच गरम मसाला पाउडर और 1 बड़े चम्मच किचन किंग मसाला पाउडर। अब हम इसे 1 मिनट के लिए फिर से फ्राई करेंगे। तेल मसाला अलग हो चुका है और मसाले से बहुत ही अच्छी फ्रेग्रेंस आ रही है। तो इस टाइम मैं कुकर का यूज़ करूँगी और कुकर में आलू और मसाले को डाल दूँगी। आप चाहे तो इसे कुकर में ही सिर्फ बना सकते हैं।
अब जो मसाला पैन में लगे हुए थे उसे पानी डालकर धोकर डाल दिए हैं। मैंने यहाँ पर करीब 1.5 कप पानी यूज़ किए हैं। अब मैं इसमें डालूँगी 300 ग्राम पनीर। पनीर को भी मैंने क्यूब के शेप में काट लिए हैं। अब मैं इसमें डालूँगी करीब 1 चम्मच कसूरी मेथी और इसे एक बार चला लूँगी। अब कुकर का ढक्कन लगाकर तेज़ आंच पर सिर्फ एक ही सीटी लगानी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए aloo paneer रेडी है। फ्रेंड्स ज़्यादा सीटी मत लगाइएगा, बस एक ही सीटी लगाकर वेपर को अपने आप रिलीज़ होने दीजिएगा। तो फ्रेंड्स इस aloo paneer की सब्जी को आप चावल या रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स करके बताइए आपको नेक्स्ट में कौन सी वीडियो देखनी है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए bye bye and take care and thank you so much for watching my videos.